Hi guys, welcome back to my channel. आज डिस्कस करते हैं ot technician candidate का कुछ क्वेरी एंड डाउट के बारे में। ज्वाइनिंग लेटर के लिए जो आपने डेली जो कमेंट करते हो कि आपका जो क्वेश्चन रहता है कि कब आएंगे, so according to recruitment cell का जो क्लार्क है उनकी हिसाब से कि फर्स्ट लाइन वेरिफिकेशन हो चुका है, सेकेंड लाइन अभी तक प्रोसेस में है, मे बी वन मंथ लगेगा। तो बहुत लॉन्ग टाइम से आप वेट कर रहे हो क्योंकि गवर्नमेंट जॉब है, थोड़ा सा टाइम लेते हैं, तो आप पेशेंस रखिए, वेट करते रहिए। अगर कोई लेटेस्ट अपडेट आते हैं तो मैं एज सुन एज पॉसिबल मैं वहाँ पे आपको इन्फॉर्म भी कर दूँगी, बट आप थोड़ा सा पेशेंस रखो, आ जाएंगे। एंड दूसरी बात ये है कि आपके लिए प्रिपरेशन जो है, देखो फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपकी कोर्स अलग है। आ, मेरा कोर्स है नहीं, मैं एम एस सी नर्सिंग किया मेडिकल सर्जिकल से, तो मैं फर्स्ट टाइम आप ot technician का एग्ज़ाम दी थी जो दिल्ली AIIMS इस बार मैंने क्रैक किया। बट मेरा जो थोड़ा सा सजेशन है कुछ टॉपिक का ऊपर, मैं वो आपको बताऊंगी, शायद आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे, क्योंकि मैं 2020 में बहुत सारे AIIMS क्रैक किया, मैं टिल now 5 AIIMS crack किया है। तो जो बेसिक आइडिया है मुझे 5 AIIMS क्रैक करने का बारे में, तो वो आपको बताती हूँ कि आपके एग्ज़ाम देने के बाद मुझे क्या फ़ील हुआ कि कुछ टॉपिक है AIIMS हर बार उसी टॉपिक से क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, एग्जैक्टली उसी को नहीं करते, बट कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हर बार उसी से रिपीट होती है। सो, जैसे कि देखो, फर्स्ट मैं डिस्कस करना चाहती हूँ कि आप नेक्स्ट ईयर भी दिल्ली AIIMS में एवरी टू इयर्स में एक बार ot assistant का वैकेंसी निकालते हैं, बट इस बार वेस्ट बंगाल में भी 500 कुछ था, मे बी नेक्स्ट ईयर अभी 15 AIIMS ऑलमोस्ट रनिंग है, तो कोई ना कोई AIIMS में तो आपका वैकेंसी आए जाएंगे। तो आप बहुत साल से जो भी वेट कर रहे हो, तो आपकी जो न्यू AIIMS बाकी जो रिक्रूट कर रहे हैं NURSING Officer का, कुछ दिन के बाद आपकी भी रिक्रूट लेंगे, रिक्रूटमेंट करेंगे, तो आपको अभी से प्रिपरेशन शुरू करना है। तो सबसे पहले कैसे करें कि देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका कॉलेज का जो आपका सिलेबस है वो उसको देख लेना है, बट मेन चीज़ इतना सिलेबस वास्ट है, आपको टाइम नहीं मिलेंगे इतना कुछ फील करने का, मीन्स इतना कवर कवर करने के लिए। बट आप कुछ भी प्रीवियस जो क्वेश्चन आती है तो उस क्वेश्चन को याद क्या करो। आप जैसे कि आप दिल्ली AIIMS का ओटी का एग्ज़ाम लिखे, आपको याद है क्या क्या क्वेश्चन था, उसी टॉपिक से जो भी क्वेश्चन अराइज होती है सारे क्वेश्चन को आप नोट बन मीन्स एक नोट प्रिपेयर कर लेना है, उसी को डीप कॉन्सेप्ट क्लियर करना। जैसे कि सेम एग्ज़ाम मैं भी दी थी आपके साथ, तो जैसे कि आपने देखा आपकी जो सब्जेक्ट आई थिंक एनेस्थीसिया का एक सब्जेक्ट है, सो मुझे ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है as a nursing officer AIIMS का, तो बेसिक नॉलेज मुझे है, बट आपके लिए और डीप नॉलेज का चाहिए, क्योंकि एनेस्थीसिया का क्वेश्चन की बात करें तो आप फुल स्टडी करना है इसके बारे में।
जैसे कि पीडियाट्रिक में कौन सा एनेस्थेटिक ड्रग यूज़ करती है, एडल्ट में कौन सा की जाती है, जैसे कि सेवोफ्लोरिन, डेसफ्लोरिन, आइसोफ्लोरिन, वो सारे चीज़ का कलर कोडिंग, प्रिपरेशन, वो सारी चीज़ आप डीप स्टडी करो, क्योंकि प्रोपोफॉल वगैरह वो इमेज बेस भी आते हैं, मिल्की ड्रग का एग्जाम्पल देखिए कौन सा है, पीडियाट्रिक में कौन सा यूज़ करते हैं। सो आप इसके बारे में एनेस्थीसिया का बारे में पूरा डीप स्टडी करना, बॉयल्स लॉ के बारे में, जो एनेस्थीसिया का आपकी एपरेटस है सारे मशीन का, वो आप क्लियर उसके बारे में कॉन्सेप्ट क्लियर रखना। सेकेंड थिंग है जो एनाटॉमी फिजियोलॉजी है वो हर प्रोफेशन के लिए, I mean health care worker जो भी है, रेडियोग्राफर हो, फिजियोथेरापिस्ट हो, Nursing Officer हो, सबके लिए सेम ऑलमोस्ट सेम सिलेबस है। क्योंकि एनाटॉमी के लिए आप आ, मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में भी जाके जो भी एनाटॉमी का क्वेश्चन है वो देख सकते हो, क्योंकि नर्सिंग में भी जो क्वेश्चन रिपीट होती है वो रेडियोग्राफर इवन ot technician में भी आते हैं, जैसे कि आपकी बेसिक एनाटॉमी का क्वेश्चन ही रहते हैं। सो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जैसे कि आ, कुछ टॉपिक है जो इम्पोर्टेंस है, आप इस टॉपिक का नोट बनाओगे तो शायद नेक्स्ट एग्जाम में आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। जैसे कि पिन इंडेक्स सेफ्टी सिस्टम, मैंने देखा था दिल्ली AIIMS में जो ओटी के एग्ज़ाम लिखी थी वो सारे क्वेश्चन एग्ज़ाम में थे। तो मेरा कहने का ये है कि ये जो टॉपिक है एक बार AIIMS में एग्ज़ाम आया मतलब नेक्स्ट एग्ज़ाम में उसका ऑल्टरनेटिव पूछेंगे। जैसे कि इस बार कुछ आया था ऑक्सीजन का, नाइट्रस ऑक्साइड का, फिर इनका कुछ अरेंजमेंट पूछा था, तो आप इसके बारे में डिटेल्स पढ़ लो। जैसे कि ऑक्सीजन का टू फाइव होती है एंड नाइट्रस ऑक्साइड का थ्री फाइव होती है, नाइट्रोजन का वन फोर होती है, ठीक है। तो आपको मुझसे ज़्यादा नॉलेज होंगी क्योंकि आप प्रोफेशनल हो, हो ठीक है। तो आप इसके बारे में डिटेल्स पढ़ लेना, क्योंकि इस एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन आया तो नेक्स्ट में घुमा के दूसरा आएंगे, बट टॉपिक सेम रहते हैं। नेक्स्ट है इमरजेंसी ड्रग्स। हाँ, ये तो हमारे लिए भी इजी था क्वेश्चन, क्योंकि जो भी था इमरजेंसी ड्रग आपके लिए भी, क्योंकि सारे जो इंट्यूबेशन के दौरान क्या ड्रग यूज़ होती है, अब बेसिक सारे इमरजेंसी ड्रग का आप उसका इमेज सब कुछ देख लेना, क्योंकि एग्जाम में आप देखा सिंपल ड्रग्स भी दिया था, पैरासीटामोल का वायल का जो यूज़ होती है, एड्रेनालिन, एट्रोपिन, नॉर एड्रेनालिन, सारे ड्रग्स जो है मिडाज़ोलम, सब चीज़ आप उसका वायल देख लो, इमेज देख लो, प्रिपरेशन सब कुछ देख लेना है, क्योंकि इमरजेंसी ड्रग्स से आपको फोर टू फाइव क्वेश्चन रहेंगे कोई भी एग्जाम हो। नेक्स्ट इक्विपमेंट। हाँ, आपने देखा इस बार दिल्ली AIIMS में भी बहुत सारे इक्विपमेंट पूछा है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, जैसे कि कुछ लेरिंजल मास्क, एयरवे, उसके बाद आप देख लेना सारे ईटी ट्यूब का एंड इवन ईटी ट्यूब का, इवन कैनुलेशन का भी बहुत सारा आप एग्ज़ाम में आया था ना, पिंक कलर कौन सा होती है, आप सारे देख लेना। जैसे कि पिंक होती है तो ट्वेंटी साइज़ का कैनुला होती है, जैसे कि ब्लू होती है तो ट्वेंटी टू होती है ब्लू, फिर आपकी ट्वेंटी फोर होती है तो पर्पल होती है, फिर आपकी ग्रे कलर तो सिक्सटीन होती है, वाइट तो सेवनटीन होती है, एट्टीन ग्रीन कलर होती है। इस तरीके से आप कंप्लीट कैनुला का ऊपर पूरा क्लियर देख लो। फिर सपोज़ आपको ब्लड ट्रांसफ्यूज कर, ट्रांसफ्यूजन करना है तो कौन सा कैनुला लगाना चाहिए, तो आप एट्टी नंबर प्रेफर करोगे, वो बेसिक जानकारी होना है। फिर नेक्स्ट इक्विपमेंट, इसके अलावा जो भी इक्विपमेंट है, जैसे कि आपकी जो मल्टीपेरा मॉनिटर है, इसके बारे में भी आप देख लेना, मल्टीपेरा मॉनिटर हो। फिर आपकी आपने देखा ना ग्राफिकल प्रेजेंटेशन का क्वेश्चन भी था, एस पी ओ टू का, बी पी का, सारे चीज़ वो देख लेना है। फिर कौन सा पल्स ऑक्सीमीटर है, मल्टीपेरा कौन सा है, वेंटिलेटर क्या है, नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर का मशीन का इक्विपमेंट, फिर जो भी हॉस्पिटल में इमरजेंसी इक्विपमेंट है, फिर वो सारी चीज़ आप कम्प्लीटली इमेज भी देख लो and how to use and वो भी देख लेना है एंड किसमें कौन सा कंडीशन में यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है instrument. Being a OT assistant आपको तो सारे इंस्ट्रूमेंट आना ही चाहिए, जैसे कि आर्टरी फोर्सेप, फिर आपकी स्पेकुलम वगैरह, फिर नीडल होल्डर, जो सर्जिकल बीपी हैंडल, उसके बाद जो नीडल का साइज़, वो सारी चीज़ कंप्लीट जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होती है, डायलेटर वगैरह, तो कंप्लीट इंस्ट्रूमेंट देख लेना कि बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट है। नेक्स्ट है बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट। आपने देखा इस बार भी बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट का क्वेश्चन था, तो एक बार आया, मतलब इससे आई थिंक इस बार थ्री क्वेश्चन आए थे, तो आप देख लेना अच्छे से, क्योंकि रेड में कौन सा जाएंगे, ब्लू बिन में क्या डिस्पोज करना आया था, कि ग्लव्स किस में जाएंगे, इमेज देके दिया था, तो पेपर किस में डिस्पोज करोगे, फिर कोई सपोज नीडल है किस में डिस्पोज करना है, ब्लड का बैग है तो किस में जाना है, तो कंप्लीट जो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट का कंप्लीट देख लो, क्योंकि आपका minimum two to three question रहेगा, इस बार भी था। नेक्स्ट है डिफाइब्रिलेटर। अब इसके बारे में भी जानकारी ले लीजिए। सबसे पहले तो इसका अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट इमेज भी देख लो, इमेज बेस्ड क्वेश्चन आ जाएंगे। सेकेंड थिंग उसका जो जूल है ना, जैसे कि डिफाइब्रिलेटर बाईफेजिक्स भी होती है, मोनोफेजिक्स भी होती है। मोनोफेजिक्स में हम 360 जूल को सिलेक्ट करते हैं, अगर बाईफेजिक्स है तो हम वन ट्वेंटी टू टू हंड्रेड तक जूल सिलेक्ट करते हैं। तो डिफाइब्रिलेटर हम कब यूज़ करते हैं, जब किसी पेशेंट को पाल्सलेस वीटी हो, वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया हो, वेंट्रिकुलर फाइब्रिलेशन हो, तो हम डिफाइब्रिलेटर यूज़ करते हैं। तो उसका जो पैड है कहाँ यूज़ करना है, कौन मीन्स एपिक्स में, बेस में, फिर वो सारी चीज़ आप देख लेना है, क्योंकि इसके बारे में क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है सीपीआर।
इस बार भी दिल्ली AIIMS में क्वेश्चन पूछा था आपके एग्ज़ाम में कि सीपीआर का रेट पूछा था उन्होंने, जैसे कि hundred to one twenty per minute होती है। फिर नेक्स्ट एग्जाम में मैं भी पूछेंगे सीपीआर का रेशियो, जैसे कि थर्टी इस टू होना है। फिर आपका डेप्थ भी पूछ सकते हैं। सीपीआर का और भी क्वेश्चन था, जैसे कि हैंड का प्लेस किसमें प्लेस करना है। अगर एडल्ट पेशेंट है तो बिटवीन द जो मिड लाइन है, निपल लाइन है, इसमें करना है। अगर चाइल्ड है तो बिलो द निपल लाइन करना है। इस तरीके से क्वेश्चन भी था, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहे, बट सीपीआर का आप उसका आ, कितना साइकिल देना है, जैसे कि फाइव साइकिल देना है तो टू मिनट के अंदर कंप्लीट करना है। फिर आपको कैरोटिड पल्स चेक करना है, जो हर चीज़ जो क्वेश्चन अराइज हो सकती है सीपीआर में सब कंप्लीट देख लो। नेक्स्ट है IV fluid. So IV fluid के बारे में क्लियर देख लो कि दिल्ली AIIMS में इस बार पूछा था, कुछ आईवी फ्लूइड का क्वेश्चन था, एग्जैक्टली याद नहीं आ रहे, कुछ तो पूछा उन्होंने, जैसे कि एल्बुमिन वगैरह कि क्रिस्टलॉइड है, केलोइड, कोलोइड है, इस तरीके से। तो आप IV fluid normally two types का होती है, क्रिस्टलॉइड होती है, कोलोइड होती है। क्रिस्टलॉइड में जैसे कि आइसोटोनिक होती है, हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक, एंड कोलोइड में आपका एल्बुमिन, डेक्सट्रॉन, फिर ब्लड प्रोडक्ट, ये सब आती है। एक क्वेश्चन आया नेक्स्ट एग्जाम में, दूसरा आएंगे, तो आप इसके बारे में भी कम्प्लीटली नोट बना लो। ये जो टॉपिक है ना, इसलिए मैंने नोट डाउन किया कि दिल्ली AIIMS में इस बार पूछे हैं, मैंने खुद एग्जाम दिए, तो नेक्स्ट एग्जाम में इसी से अल्टरनेटिव पूछेंगे। नेक्स्ट है एम्बू बैग। एम्बू एम्बू बैग का भी कुछ क्वेश्चन आया था इस बार, बट कम्प्लीटली देख लो। एम्बू बैग इसका फुल फॉर्म जो आर्टिफिशियल मैनुअल ब्रीदिंग यूनिट, उसका कैपेसिटी चिल्ड्रन में कितना है, एडल्ट में कितना है। फिर एम्बू बैग का और भी क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं इसके बारे में भी अब देख लो। नेक्स्ट है बॉयल्स अपरेटस, कुछ सॉरी बॉयल्स जो लॉ है ना, लॉ के बाद कुछ क्वेश्चन था आपका, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं आ रहा है, लेकिन एनेस्थीसिया में जो यूज़ होता है ना उसका लॉ वगैरह भी आप देख लेना। नेक्स्ट है ड्रग कैलकुलेशन। आपको याद होंगे दिल्ली AIIMS में एक क्वेश्चन था ड्रग कैलकुलेशन का। तो ड्रग एंड डोज कैलकुलेशन दो ही फार्मूला है, सिंपल है। अगर आपको आ, कोई भी ड्रग दी सपोज ऑर्डर किए हैं तो आपके पास अवेलेबल क्वांटिटी होंगे तो आप D by A formula use करते हैं, desired dose by available quantity, तो आपको आ जाएंगे कैलकुलेशन का। अगर ड्रॉप फैक्टर भी करना है तो आपको वॉल्यूम को ड्रॉप फैक्टर भी करना है तो वॉल्यूम इंटू आपके जो टाइम है उसके बाद वॉल्यूम इंटू ड्रॉप फैक्टर, फिर टाइम से डिवाइडेड करोगे तो आपका ड्रॉप फैक्टर भी आ जाएंगे। तो drop factor and dose calculation वो भी आपको देख लेना है क्योंकि क्वेश्चन अराइज हुआ है। नेक्स्ट है नॉर्मल इलेक्ट्रोलाइट्स, क्योंकि इस बार आपको याद होगा कुछ तो क्वेश्चन आया था जैसे कि सोडियम का नॉर्मल वैल्यू कितना है, पोटेशियम का कितना है, यूरिया, क्रिएटिनिन, नॉर्मल वैल्यू के ऊपर एक क्वेश्चन था इस बार, दैट मीन्स नेक्स्ट एग्जाम में और दूसरा कुछ रहेंगे तो देख लेना। जैसे कि पोटेशियम भी देख लेना क्योंकि हमारी बॉडी में इंपॉर्टेंस इलेक्ट्रोलाइट पोटेशियम होती है। पोटेशियम अगर हाई भी हो गया तो पेशेंट डेथ हो सकती है, लो भी हो गया डेथ हो सकती है। तो पोटेशियम बहुत इंपॉर्टेंस इलेक्ट्रोलाइट है जो हमें क्लोजली मॉनिटर करना है, इसलिए मेनली आप ये सारे बेसिक तो आपको नॉलेज होना ही चाहिए।
फिर AIIMS का स्टाफ है तो आपको और भी डीप नॉलेज होना है। नेक्स्ट है हाँ नीडल। नीडल का ना इमेज बेस्ड क्वेश्चन आ सकती है। ट्वेल्व नंबर का साइज़ कैसी है, मतलब शार्प कौन सा है, उसका जो कॉर्नर है आप देख सकते हैं, twelve number, twenty two number, आपकी नीडल की साइज़ देख लेना है। आई मीन सॉरी जो ब्लेड है सर्जिकल ब्लेड की, आई मीन टू से। स्किन प्रिपरेशन, इस बार भी क्वेश्चन आया था होगा स्किन प्रिपरेशन का, कि स्किन प्रिपरेशन का स्टेप पूछा था दिल्ली AIIMS ने कि पहले शेविंग करना है, नेक्स्ट बीटाडिन लगाना है, नेक्स्ट स्प्रिट लगाना है। तो इस तरीक़ा से नेक्स्ट एग्जाम में स्किन प्रिपरेशन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन अराइज हो सकती है वो टॉपिक से आप रीड आउट कर लोगे ना। ये मेन गोल्डन टॉपिक है जो मैंने सेलेक्ट किया है अकॉर्डिंग टू दिल्ली AIIMS. मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था उसी से बेस करके, बट आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। नेक्स्ट आपकी सीबीपी का क्वेश्चन आया था नॉर्मल, जो सेंट्रल वेनस प्रेशर कितना होती है, जैसे कि three to eight M M of H G. Simple question पूछा था, बट नेक्स्ट टाइम और भी पूछ सकते हो उसका सेंटीमीटर वाटर में कितना है, कैसे मेजर की जाती है, पॉइंट कौन सा है, कहाँ का प्रेशर है, तो कंप्लीट सीबीपी के ऊपर भी आप देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिंपल आया था पीएच के ऊपर, ब्लड का जो पीएच है seven point three five to four five centimetre, तो पीएच का भी एक बार देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन मॉर्फिन का कुछ था, एग्जैक्टली याद नहीं आ रहे, तो मॉर्फिन का आप देख लेना कैसे देना है, प्रिपरेशन भी, फिर मॉर्फिन के मीन्स डोजेस वगैरह मिनिमम कितना देना है, वो नारकोटिक्स है आपको पता है, तो इसके बारे में क्वेश्चन था। फिर पोजीशनिंग का क्वेश्चन रहता ही है, जैसे कि ट्रेंडलबर्ग पोजीशन हो, फिर रिवर्स ट्रेंडलबर्ग हो, रोज पोजीशन है, फिर वो सारे पोजीशन भी देख लीजिएगा, क्योंकि नीचे पोजीशन हो, पोजीशन देख के आपको आइडेंटिफाई करने देते हैं। नेक्स्ट इमेज बेस्ड क्वेश्चन तो आपने देखा होंगे ना, बहुत सारा जो रेस what to से मल्टीपेरा का ग्राफ था, उसके अलावा आपकी एनेस्थीसिया जो मॉनिटर है ना उसी का ग्राफ का भी इमेज था, तो आप उस टॉपिक का भी एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। नेक्स्ट ईसीजी, ईसीजी का क्वेश्चन इस बार तो मुझे नहीं आए थे, बट आपके एग्ज़ाम में भी आ सकते हैं, क्योंकि ईसीजी किसने, फादर ऑफ ईसीजी कौन है, ईसीजी का फुल फॉर्म क्या है, फिर आपको आइडेंटिफाई करने के लिए भी दे सकते हैं, क्योंकि जैसे कि ईसीजी में अगर इस तरीक़ा से रहेगा तो वीटी है, वीटी क्या है, बीएफ क्या है, क्योंकि आपको डिफाइब्रिलेटर आते तो ईसीजी का बेसिक भी आ सकता है। सो गाइस एक कुछ टॉपिक था जो अकॉर्डिंग टू मी ये गोल्डन पॉइंट है कि दिल्ली AIIMS ने इसी टॉपिक पे से इस बार क्वेश्चन किया था। नेक्स्ट टाइम भी ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक है एवरीडे यूज़ होती है, नॉट ओनली आपकी एग्ज़ाम में, हमारी NURSING OFFICER के एग्ज़ाम में भी हर बार रिपीट होते हैं, मैंने खुद देखे हैं। तो आप इससे प्रिपरेशन कीजिए तो ठीक रहेगा। Thank you guys and good luck.